Hello everyone, tarot with M Singh में मैं अपने सभी व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हमेशा की तरह मॉर्निंग में मैं आ गई हूँ आपके पार्टनर की करंट एनर्जी और उनका नेक्स्ट एक्शन आपके लिए लेकर। सो, शुरू करते हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून भागा आ रहा है बाहर, लक आपके साथ है। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स, मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स की करंट एनर्जी प्लीज़ गाइड करें। क्या चल रहा है कलेक्टिव एनर्जी, ज़्यादातर लोगों के पार्टनर्स के दिल दिमाग में क्या चल रहा है, प्लीज़ गाइडेंस दें मेजर अरकाना से। प्लीज़ गाइड करें angels. I need five cards, please guide करें। ओके, कार्ड नंबर वन आए हैं एम्परर। दो तीन दिन से एम्परर रोज़ आ रहे हैं। कार्ड नंबर टू ये आ रहा है, दोनों आ रहे हैं, तीनों आ रहे हैं। ओके, ये वापस आ रहे थे। Wheel of fortune, okay, the lovers, empress, emperor and empress. One more card, justice bottom में है। The fool, union होता हुआ दिख रहा है। आप में से ज़्यादातर लोगों का यूनियन होता हुआ दिख रहा है मुझे बहुत जल्द। बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं। यहाँ पर क्लैरिफाई करेंगे हम सभी कार्ड्स को। यहाँ पे एरीज है, All Signs हैं क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून आ गया। अदरवाइज यहाँ पे पाइसेस है, जेमिनाई है, एरीज है, बट व्हील ऑफ फॉर्चून मेरे लिए All Signs है, तो सभी Signs हैं यहाँ पर मेजर अरकाना से। यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं। Reunion की पॉसिबिलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है आपके पार्टनर की एनर्जी में और लक आपके साथ है। ये मैंने रीडिंग शुरू करने के पहले ही बोल दिया था जब मैंने ये कार्ड देखा कि लक आपके साथ है, एंड रियली लक आपके साथ दिख रहा है। बहुत ही खूबसूरत एनर्जी आई है। एम्परर एंड एम्प्रेस का कार्ड है, तो हो सकता है कि यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन चल रही है आपके लाइफ में, या तो इनके पेरेंट्स, या तो आपके पेरेंट्स, या तो दोनों के पेरेंट्स, या तो थर्ड पार्टी में भी कोई और पर्सन इन्वॉल्व है। Let's clarify, please clarify करें एंजल्स इन कार्ड्स को, क्यों आए हैं बताएं। एम्परर क्यों आए हैं करंट एनर्जी में? ओ Wheel of fortune again, page of cups, four of pentacles. अब आपके पार्टनर पावर में आ चुके हैं, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। यहाँ पे एम्परर कार्मिक सिचुएशंस को दिखा रहा है, साथ ही साथ आपके पार्टनर की एनर्जी को दिखा रहा है। आपके पार्टनर इस वक्त सिर्फ यही चाहते हैं कि आपके साथ यूनियन हो, आपके तरफ किसी तरह का जेस्चर करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपको खोना नहीं चाहते। फुल पावर में कुछ एक्शंस लेते हुए दिख रहे हैं, बड़े एक्शंस। एम्प्रेस क्यों आया है करंट एनर्जी में? ओके, ओ देखो एम्प्रेस के बाद the fool आया और यहाँ पे एम्प्रेस के लिए the fool आया है। मतलब कि यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पार्टनर के लाइफ में कोई फीमेल है, चाहे वो उनकी मॉम हो, चाहे वो उनकी वाइफ हो, या आपके पार्टनर अगर फीमेल है तो उनके लाइफ में कोई कंट्रोलिंग हो सकता है, मे बी पेरेंट्स या उनके हस्बैंड, कोई तो है जो कि बहुत ज़्यादा नार्सिसिस्टिक क्वालिटी रखता है, जो बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग है, बहुत ज़्यादा गुस्सैल, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक, इस एनर्जी से बाहर आते हुए दिख रहे हैं। अगर आपके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड हैं किसी के साथ तो वो उस सिचुएशन से बाहर आते हुए दिख रहे हैं, मूव ऑन, एम्प्रेस से मूव ऑन कर रहे हैं, एक नई शुरुआत कर रहे हैं। The fool, exactly, good. Wheel of fortune क्यों आया है? ये आपका प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे बहुत सारी कार्मिक सिचुएशंस की वजह से, लेकिन अब क्विकली आपकी तरफ सक्सेस दिख रही है यहाँ पर। व्हील ऑफ फॉर्चून, लक आपके साथ है, ये है luck. Six of wands, victory का कार्ड है। बहुत जल्द Reunion होने वाला है गाइस, आप में से कई लोगों का। वेरी नाइस, सब कमेंट्स करना, बताना मुझे। ओके, the lovers का कार्ड क्यों आया है करंट एनर्जी में? हम्म <laughs> okay, oh, Emperor, the Hierophant, King of Pentacles and Six of Cups. आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपके पार्टनर करंट एनर्जी में, अपनी पावर में आके आपसे शादी करना चाहते हैं। यहाँ पर आया एम्परर के लिए व्हील ऑफ फॉर्चून, यहाँ पर आया है Emperor, marriage and Six of Cups. ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। The lovers का कार्ड है, आप दोनों का पास्ट लाइफ कनेक्शन है। मेमोरीज ऑफ लव का कार्ड आया है, आपके साथ जो भी टाइम स्पेंड किया है, जो भी मेमोरीज है, बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। आपको एक स्टेबल कमिटमेंट देना चाहते हैं, चाहे वो कितनी भी पावरफुल पोजीशन पे हों या वो जॉब के लिए अभी परेशान हों, चाहे जो भी सिचुएशंस हो, आपके पार्टनर एक कमिटमेंट देने वाले हैं आपको, और वो कमिटमेंट मैरिज का दिख रहा है यहाँ पर।
अगर अपने पेरेंट्स को कन्विंस कर लेते हैं तो गुड, अगर पेरेंट्स नहीं मानते हैं तो भी ये आपसे ही शादी करेंगे, ऐसी एनर्जी दिख रही है। यूनियन को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस होते हुए दिख रहे हैं। कुछ तो डिवाइन ने उनके साथ चमत्कार किया है, उनके दिमाग में कुछ तो क्लैरिटी मिली है उनको। The fool का कार्ड क्यों आया है करंट एनर्जी में? Judgement, the sun, queen of pentacles and nine of pentacles. यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर डिसीजन लेने वाले हैं, एक्शन लेने वाले हैं। द सन का कार्ड है, एक्शन लेने वाले हैं आपकी तरफ, नई शुरुआत करना चाहते हैं। क्लियरली यहाँ पर एक न्यू बिगिनिंग दिख रही है आपके लाइफ में, अबंडेंस, आपके लाइफ में एक नई शुरुआत, आपके लाइफ में जैसे रात के बाद अंधेरा, अंधेरे के बाद उजाला होता है, सन निकलता है, वैसे ही आपके लाइफ के अंधेरे दूर होने वाले हैं बहुत जल्द। कर्मा से रिलीज होते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर्स। तो बहुत ही खूबसूरत एनर्जी आई है आज की। So let's check next action. Next action क्या होगा मेरे व्यूअर्स की तरफ उनके पार्टनर का, प्लीज़ गाइड करें। नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाला है मेरे व्यूअर्स की तरफ उनके पर्सन का, प्लीज़ गाइड करें। I need five cards. Okay okay, और कोई आना चाहता है? बात करने वाले हैं, मैंने अभी करंट एनर्जी में आपको बोला कि बात करना चाहते हैं और यहाँ से बॉटम ऑफ the deck बात करना चाहते हैं आपसे। बहुत जल्द आपको मैसेज आएगा। टू नंबर है, दो दिन के अंदर, दो घंटे के अंदर, टू वीक्स के अंदर, डबल टू, फोर नंबर। शादी की कमिटमेंट मिलने वाली है गाइज आपको। विद इन फोर मंथ आपकी शादी की कमिटमेंट आपको मिल सकती है और दो दिन के अंदर या दो हफ्ते के अंदर बातचीत हो सकती है। विद इन फोर मंथ आप में से ज़्यादातर लोगों का यूनियन होता हुआ दिख रहा है और क्लियरली दिख रहा है बिल्कुल टू हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, शादी की कमिटमेंट आपको मिल सकती है। अभी दो सिचुएशंस में परेशान है, वेटिंग एनर्जी है, लेकिन बहुत जल्द ये उस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे, इनके आगे सच्चाई आएगी, ट्रुथ अवेयर है, यूनिवर्स अपना काम कर रही है, इनका क्राउन चक्रा एक्टिवेट हुआ है। न्यू बिगिनिंग the fool का कार्ड है, मेजर अरकाना से भी आया, नेक्स्ट एक्शन में भी आया। Let's clarify, please clarify करें क्या कहना चाहते हैं मेरे व्यूवर्स से उनके पार्टनर्स, क्या कहेंगे?
Destiny, you are my destiny. <laughs> कुछ इस तरह की बातें होने वाली हैं। व्हील ऑफ फॉर्च्यून अगेन, आज ये थर्ड टाइम आया है व्हील ऑफ फॉर्च्यून। लक आपके साथ है गाइज, पॉजिटिव रहिए, बिल्कुल भी इस वक्त लोअर वाइब्रेशन में मत जाइएगा। जैसा कि मैंने आपको कहा कि लॉयंस पोर्टल ओपन होने के पहले यहाँ पर आप में से ज़्यादातर लोगों के पार्टनर ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं और जैसे जैसे अवेकन होते जाएंगे आपकी तरफ बढ़ते जाएंगे। यहाँ पे लक आपके साथ है, आप में से ज़्यादातर लोगों का यूनियन होता हुआ दिख रहा है मुझे। डेस्टिनी है, आप इनकी डेस्टिनी हैं, ऐसा करके कुछ अपने कनेक्शन को फील करते हुए दिख रहे हैं। आप आज तक फील कर रहे थे, अब वो फील करते हुए दिख रहे हैं। वो आपको एक्सप्रेस करेंगे, वो आपको बताएंगे कि वो आपको कितना मिस किए, वो आपको बताएंगे कि इस सेपरेशन में वो आपको एक दिन भी नहीं भूले। वो आपको काफ़ी कुछ एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं गाइस। डेस्टिनी क्यों आया है? बैलेंस, हार्मोनी, राइट? आपके साथ बैलेंस होगा situation. Six of pentacles with harmony, union होता हुआ दिख रहा है टू हंड्रेड परसेंट यार, गजब की एनर्जी है। फोर ऑफ वॉन्ड्स क्यों आया है? Wow, universe, really I got goosebumps. Intuition इनको गाइड कर रहा है, he is very passionate. यहाँ पे यूनिवर्स आपके साथ है गाइस। यूनिवर्स को thank you कह दें इसी बात पे आज कमेंट में, thank you universe, thank you angels. आप में से ज़्यादातर लोग यूनाइट होंगे बहुत जल्द। विद इन फोर मंथ्स आपको शादी की कमिटमेंट मिलते हुए दिख रही है और within two hours, two days, two weeks यहाँ पर बात होगी आपकी आपके पार्टनर से। सो, ये आज का नेक्स्ट एक्शन है। होप कि मेरे सभी व्यूवर्स से ये एनर्जी रेजोनेट कर जाए। हर हर महादेव। देखते हैं एंजल्स की तरफ से क्या गाइडेंस है मेरे व्यूवर्स के लिए। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। हेल्पफुल पीपल, किसी की किसी भी तरह से अगर आप मदद कर सकते हैं, उनको गाइड कर सकते हैं, उनको सांत्वना दे सकते हैं। अगर आपके सामने कोई टूट रहा है, कोई रो रहा है, कोई टेंशन ले रहा है, हील करें। It's up to you. Forgiveness, past जो भी आपके नेगेटिविटीज़ हैं सब रिलीज़ कर दो। आप में से ज़्यादातर लोगों ने कर दिया है। ट्रस्ट करो, जर्नी पे ट्रस्ट करो। अगर आपको लगता है कि आप सोल जर्नी में हो तो डेफिनेटली ट्रस्ट करो, पॉजिटिव रहो। इम्प्रूविंग हेल्थ, हेल्थ का बहुत ध्यान दो।
Success, success आपको मिलेगी बहुत जल्द। सो, जिनसे भी एनर्जी रेजोनेट कर रही होगी वो समझते हैं कि अगर आप सोल जर्नी में हो तो आपको ट्रस्ट करना है, फेथ रखना है यूनिवर्स पे। अगर आपको फेथ नहीं है, आपका फेथ टूट रहा है, मतलब कि आपको इस जर्नी पे फेथ नहीं है। तो ट्रस्ट सबसे पहले करें, नेगेटिविटीज़ को निकाल दें, बिल्कुल भी लोअर वाइब्रेशन में न जाएं। सक्सेस बहुत जल्द आपको मिलेगी। देखते हैं कुछ मैसेजेस और फिर हम करेंगे आज की रीडिंग को एंड। सो फर्स्ट मैसेज आ रहा है, लव मी और hate me, I am still gonna shine. Exactly मेरे व्यूअर्स इस वक्त इसी एनर्जी में हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पॉजिटिव एफर्मेशंस यूज़ करते रहें, positive affirmations daily before sleep. सोते टाइम आपका सबकॉन्शियस माइंड बहुत ज़्यादा एक्टिवेट होता है, तो आप सोते टाइम अगर कोई एफर्मेशंस यूज़ करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा एक्टिवली यूनिवर्स तक जाता है। चैंट मंत्रा, जो भी आपको सॉन्ग्स या मंत्रा अगर आपको पसंद हो मेडिटेशन के लिए आप ज़रूर सुनें। ट्वेल्व ट्वेल्व हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों को Angelnumber ट्वेल्व ट्वेल्व बहुत ज़्यादा दिख रहा हो। Angel number three three three. Trust issues, अगर किसी भी तरह के ट्रस्ट इश्यूज़ हैं तो रिलीज़ कर दीजिए, मतलब अभी भी आप कोडिपेंडेंसी में हैं। कोडिपेंडेंसी से जब तक बाहर नहीं निकलेंगे, यूनिवर्स की एनर्जी पोर्टल से बाहर रहेंगे, कोडिपेंडेंसी से बाहर निकल जाएं। ट्रिपल टू हो सकता है Angelnumber ट्रिपल टू आप में से ज़्यादातर लोगों को दिख रहा हो। Dream, अपने Dream को बहुत ज़्यादा नोटिस करें। इस वक्त अगर आप यूनियन के करीब होते हैं तो आपको कुछ मीनिंगफुल ड्रीम्स आते हैं, उन्हें तुरंत नोट करें, ये नहीं कि सुबह उठे और भूल गए। बी पेशेंट, आपका पेशेंस रंग लाएगा। Don't chase, बिल्कुल भी चेज़ ना करें। अगर इस वक्त आपके पार्टनर कांटेक्ट करते भी हैं तो हल्के में लें, डेफिनेटली उन्हें ब्लेसिंग्स दें क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हो सकते हैं, लेकिन ये नहीं कि चेज़ करने लगें। फूलों की दुकानें खोलो, खुशबू का व्यापार करो, इश्क खता है इसे एक नहीं सौ बार करो। हाँ, एक ही इंसान से करो लेकिन। सो, ये है आज की रीडिंग। होप आपको मेरी रीडिंग से गाइडेंस मिली हो, पॉसिबिलिटीज़ पता चली हो। तो रेडी रहें, आपको बहुत जल्द मैसेज आ सकता है गाइस। वीडियो पसंद आई हो ज़रूर लाइक करें, चैनल पसंद आया हो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you so much, take care of yourself, bye bye.